Hello students, welcome to POLYTECHNIC CLASSES। मेरा नाम अंकित है। आज मैं एस्टिमेशन, कॉस्टिंग या फिर क्वांटिटी सर्वेइंग एंड वैल्यूएशन, जिस भी नाम से आप जानते हो, कैनाल एंड रोड एस्टिमेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आया हूँ। तो आज क्लास नंबर सिक्स है। आज हम इससे रिलेटेड सारे एमसीक्यूज़ देखेंगे। और thanks for your love and support on my previous videos. जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, हमें भी उससे मोटिवेशन मिल रहा है। तो हम आगे और ज़्यादा कंटेंट को एलेबोरेट करने की कोशिश कर रहे हैं और कम से कम टाइम में अधिक से अधिक आपके लिए रेलेवेंट चीज़ें लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video. Question number one, question number one में हमें दिया है, a canal aligned nearly parallel to the contour of country is known as. किसी क्षेत्र में कंटूर रेखा के लगभग समांतर संरेखित नहर को क्या कहते हैं? ठीक, तो कंटूर आप लोग जानते हैं, कंटूर क्या होता है? कंटूर किसी एक समान हाइट के पॉइंट्स को मिलाने वाली रेखा को कंटूर लाइन कहते हैं और उन हाइट्स को कंटूर पॉइंट्स कहते हैं। तो जो कंटूर होता है उसकी लाइन के अबाउट जो नहर चलती है, ठीक है, किसी भी एरिया में, किसी भी क्षेत्र में, उस नहर को क्या कहते हैं? ठीक, पार्श्व ढलान स्लोप नहीं है तो ब्रांच कैनाल्स होती हैं जो मेन सी मेन कैनाल से निकलती हैं। कंटूर नहर, वाटरशेड नहर या रिज नहर। ठीक है, अभी ये वाटरशेड और रिज में आगे बता दूंगा। अभी आप समझें, इस नहर को जो कंटूर लाइन को फॉलो करती है, कंटूर रेखा के रेखा के समांतर चलती है, पैरेलल चलती है, उसको हम कहते हैं कंटूर कैनाल या कंटूर नहर। ठीक है, अगला question, irrigation canal are generally aligned along. सिंचाई नहर आमतौर पर संरेखित होती है कंटूर रेखा पर, वाटरशेड लाइन पर, स्ट्रेट लाइन पर या वैली लाइन पर। ठीक है, देखिए कंटूर रेखा मैंने अभी आपको ऊपर बताया, समान उच्चता वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा को कंटूर लाइन कहते हैं। ठीक, एक समान उच्चता पर जितने भी बिंदु होंगे उनको जो भी रेखाएं मिलाएंगी वो कंटूर लाइन होगी उस उन उस हाइट के लिए। ठीक है, अब वाटरशेड लाइन क्या होता है? वाटरशेड लाइन और कंटूर लाइन में थोड़ा सा अंतर होता है। देखिए वाटरशेड लाइन और रिज लाइन पहले समझ लीजिए, ये दोनों चीज़ें एक ही होती हैं। ठीक, रिज लाइन या वाटरशेड लाइन क्या होता है, जैसे किसी क्षेत्र में ऊंचाई, सबसे ऊंचे ऊंचे तल के जो बिंदु हैं, ठीक है, उनको मिलाने वाली रेखा वाटरशेड लाइन या रिज लाइन कहलाती है। ठीक, कंटूर रेखा क्या होता है, समान उच्चता के बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा। पर ये जो वाटरशेड लाइन होती है इसमें क्या होता है, जितने भी उच्चतम बिंदु हैं, मान लीजिए एक एक का एलिवेशन कुछ है, दूसरे का एलिवेशन फिर कुछ है, तीसरे का एलिवेशन फिर कुछ है, पर उस हाइट, उस पॉइंट पर वो हाईएस्ट पॉइंट है, उनको मिलाने वाली रेखाओं को हम वाटरशेड लाइन या रिज लाइन कहते हैं। जो इरिगेशन कैनाल इनसे पास होती हैं रिज लाइन से, वाटरशेड लाइन से, उनको हम वाटरशेड नहीं, सॉरी, क्वेश्चन है आपका irrigation canal are generally aligned along. तो ऐसी कैनाल जो नहर सिंचाई के लिए प्रयोग होती हैं वो किस रेखा के अलोंग उनको हम संरेखित करते हैं या फिर अलाइन करते हैं। तो पहले आंसर देख लीजिए, इनको हम अलाइन करते हैं अलोंग वाटरशेड लाइन। ठीक है, अब होता क्या है वाटरशेड लाइन, देखिए यहाँ पर आप ग्रेविटी इरिगेशन कर सकते हैं। सिंचाई मतलब जो होती है वो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण होती है, क्योंकि अगर आपने हाईएस्ट पॉइंट पर अगर आपने अपनी नहर को संरेखित कर दिया है, जो भी रिज लाइन है, तो क्या होगा, अब इसके बाद आप जब इसमें जब बरसात का पानी या, या अगर ये पेरिनियल, पेरिनियल नहर है या बारहमासी नहर है, तो इसमें बारह मास पानी जो रहेगा वो जब नीचे ब्रांच नहर से उतरेगा तो उसमें आपको किसी अलग फोर्स की ज़रूरत नहीं है, वो नेचुरली ग्रेविटी के थ्रू नीचे तक जाएगा। इसीलिए इरिगेशन कैनाल्स को हम जनरली जब भी अलाइन करते हैं तो वाटरशेड लाइन या रिज लाइन के अलोंग ही संरेखित करते हैं, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा वाटरशेड लाइन और कंटूर नहर और वाटरशेड रेखा पर बनने वाली नहर का फ़र्क आप लोग अब तक समझ गए होंगे। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें दिया है what percentage of the cost of estimate is provided for work charge establishment. अनुमानित लागत का कितना प्रतिशत कार्य प्रभारित प्रतिष्ठान के लिए प्रदान किया जाता है। देखिए, कार्य प्रभारित प्रतिष्ठान या फिर वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट क्या होता है, जब आप कोई नया डिपार्टमेंट या फिर कोई भी कंस्ट्रक्शन साइट नहीं कुछ भी शुरू करते हैं तो वहाँ पर जितने टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ होते हैं उनके अलावा कुछ एक्स्ट्रा लोग रखे जाते हैं ताकि काम किसी भी प्रकार से रुके ना अगर कभी संख्या की कमी हो। तो वो जो एक्स्ट्रा लोग होते हैं उनका जो भी खर्चा होता है, जो भी राशि उनको दे होती है, वो उनके प्रॉपर उस विभाग से दी जाती है जिसके अंडर वो होते हैं। जैसे एक साइट के अंदर मान लीजिए कंस्ट्रक्शन का अलग डिपार्टमेंट होता है, ठीक है, डिज़ाइन का अलग होता है, प्लानिंग का अलग होता है, ऑफिस का अलग होता है, वर्कशॉप या लैब टेस्ट के अलग होते हैं। तो अब वो पर्सन जिस विभाग के अंदर काम कर रहा है उस पूरे डिपार्टमेंट में कहते हैं कार्य प्रभारित प्रतिष्ठान, जो ऐसे एक्स्ट्रा लोग रखे जाते हैं, ठीक। तो जो अनुमानित लागत किसी आ, काम की होती है उसका कितना प्रतिशत हम कार्य प्रभारित प्रतिष्ठान या फिर ये आप ये वर्ड याद रखिएगा बस, वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट के अंदर हम कितना प्रोविज़न रखते हैं वो होता है हमारा ए दो परसेंट, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए दो परसेंट। वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट के अंदर हम अनुमानित <clears throat> लागत का दो परसेंट अलग से बना के रखते हैं इस प्रकार के लोगों के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वार्षिक मरम्मत कार्य का प्राकलन संरचना की मूल लागत से अधिक नहीं होना चाहिए। The annual repair work estimate should not exceed the original cost of the structure, ठीक। तो जो वार्षिक मरम्मत कार्य है, जो हमने एक एस्टिमेट जब हम बनाते हैं तो हम ये भी देख के चलते हैं कि इस संरचना की ईयरली रिपेयरिंग कॉस्ट क्या हमें पड़ने वाली है, ठीक है। तो वो जो ईयरली रिपेयरिंग कॉस्ट होती है उसके लिए हम जो अलग से बचा के रखते हैं वो होता है डेढ़ परसेंट, ठीक है। ये कहीं कहीं डेढ़ से दो परसेंट भी रेंज लिख देते हैं, बट इसका यहाँ पर इसके हिसाब से आंसर होगा डेढ़ परसेंट। रेंज मिल जाए तो आप डेढ़ से दो परसेंट लगा दीजिएगा, ठीक। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमें दिया है deduction at the L junction of wall for total length of central line is. केंद्रीय लाइन के कुल लंबाई के लिए दीवार के एल जंक्शन पर कटौती है। देखिए सेंटर लाइन मेथड में जब आप कोई एल से एल से एल जंक्शन जहाँ पर वॉल 90 डिग्री पे मिलती है वहाँ पर हम कोई डिडक्शन नहीं लेते, क्योंकि हम इसको जंक्शन ही नहीं मानते, हम तो इसको कॉर्नर मानते हैं सेंटर लाइन मेथड में। आप कहाँ पर जंक्शन मानते हैं? जंक्शन हम सेंटर लाइन मेथड में तब मानते हैं जहाँ पर तीन वॉल्स मिल रही हैं, टी शेप की वॉल बन रही है, जहाँ पर इस तरीके से वॉल्स मिल रही हैं, यहाँ पर हम मानते हैं कि जंक्शन है, ठीक, टी शेप में। अदरवाइज दो वॉल को हम कॉर्नर मानते हैं। तो इस तरीके के केस में कोई डिडक्शन नहीं किया जाता, इसमें हम नो डिडक्शन रखते हैं, ठीक है, इसको समझ लीजिएगा।
अगला क्वेश्चन दिया है, the consumptive use of water for a crop, फसल के लिए पानी का उपयोग मापा जाता है। तो फसल के लिए पानी का उपयोग it is measured as the volume of water per unit area, प्रति इकाई क्षेत्र में पानी की मात्रा के रूप में मापा जाता है। दूसरा, it is measured as depth of water on irrigated area, सिंचित क्षेत्र पर पानी की गहराई के रूप में मापा जाता है। या फिर may be supplied partially by precipitation और पार्शली बाई इरिगेशन, आंशिक रूप से वर्षा और आंशिक रूप से सिंचाई द्वारा आपूर्ति की जाती है। देखिए जो consumptive use of water for a crop है, ये होता क्या है, जो, जो कोई भी फसल आपने लगाई है उसके द्वारा पानी की कितनी खपत है उसको कहा जाता है, ठीक। और इसका फॉर्मूला जो होता है ये तीनों का सम होता है, इन तीनों का, ठीक है। इसीलिए इसका आंसर होगा ऑल ऑफ the above. मैं थोड़ा डिटेल में समझा देता हूँ। प्रति इकाई क्षेत्रफल में कितने पानी का प्रयोग किया जा रहा है वो, उसके अलावा पानी किस हाइट तक आपको भरना पड़ रहा है किस लिए, क्योंकि उस पानी का कुछ पार्ट ट्रांसपायरेशन होगा। अब ट्रांसपायरेशन में भी मतलब ये होता है जो आपके पेड़ों की पत्तियां होती हैं उनके द्वारा जो पानी वाष्पीकृत होता है पत्तियों द्वारा, वो ट्रांसपिरेशन होता है। और इवेपोरेशन क्या होता है, जो पानी सीधा ग्राउंड से भाप बन के ऊपर हो जाता है वो इवेपोरेशन होता है। तो ये जो सिंचित पानी क्षेत्र में कितनी गहराई रखनी पड़ेगी कि ये दोनों चीज़ें इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन मिल के भी इतना पानी अवेलेबल कराएं कि आपकी इरीगेशन की ज़रूरत पूरी हो सके। तो इसलिए ये तीनों का जो टोटल होता है वो कहलाता है कंजम्पटिव यूज़ ऑफ वाटर या फिर फसल में पानी का उपयोग। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पर सही आंसर होगा ऑल ऑफ the above. और तीनों का कारण भी मेरा लिखने का यही था कि आपको पता रहे, इनमें से कोई एक भी अगर आए तो आपको पता रहे कि इसका सही ऑप्शन क्या हो सकता है, ठीक। तो ऑप्शन होगा इसका all of the above. Question number seven हमें दिया है, canals taken off from ice fed perennial rivers are known as. बर्फ़ से ढकी बारहमासी नदियों से निकाली गई नहरों को क्या कहा जाएगा। देखिए अब जो बर्फ़ से ढकी है, पहली बात तो बारह बारहमासी या पेरिनियल कौन सी होती नदियाँ, जो बारहों मास इसमें पानी रहता है। तो जो <clears throat> नदी बारहमासी है उससे जो नहर निकलेगी वो भी तो बारहमासी होगी, कॉमन सेंस है। तो जब नहर और आइस फेड है तो मतलब उसमें साल के बारह महीने पानी रहेगा। तो इसीलिए ऐसी नहर को भी पेरिनियल कैनाल्स कहते हैं जो बारहमासी नदियों से निकाली जाती हैं, ठीक। अगला, in gravity canals full supply level is, गुरुत्वीय नहरों में फुल सप्लाई लेवल क्या होता है? At the ground level, always up below the ground level, generally four to five metres above the ground level या only a few centimetre above the ground level. Hindi में देखें, हमेशा भूमितल पर, भूमितल से नीचे, भूमितल से चार से पाँच मीटर ऊपर या भूमितल से कुछ सेंटीमीटर ऊपर। देखिए फुल सप्लाई लेवल क्या होता है, फुल सप्लाई लेवल अधिकतम वो लेवल होता है किसी नहर का जिस पर बर, यहाँ मैं बाढ़ की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, बाढ़ के अलावा, बाढ़ के बाढ़ के समय को छोड़ के अधिकतम जितना पानी उस नहर में बह सकता है वो उसका फुल सप्लाई लेवल या एफएसएल होता है, ठीक। तो full supply level ground level पर तो रहेगा ही नहीं, वो ऑलरेडी ग्रेविटी कैनल है, ग्राउंड लेवल पर कर देंगे तो पानी बह के कहाँ जाएगा। बिलो the ground level और दिक्कत है, कटिंग करनी पड़ेगी, वे मतलब कोई बेनिफिट नहीं इसका। चार से पाँच मीटर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, फिलिंग बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। इसका सही आंसर होता है only a few centimetre above the ground level, ठीक है। और मैं इसका सही वैल्यू बता देता हूँ, ये रहता है कुछ पंद्रह से तीस सेंटीमीटर के बीच, ठीक है। मतलब ग्राउंड से कुछ इतना सेंटीमीटर ऊपर लेके चलते हैं अगर आपकी ग्रेविटी कैनाल है और फुल सप्लाई लेवल में चल रही है, ठीक है। तो ग्राउंड लेवल से इतना ऊपर, ये एक एस्टिमेटेड वैल्यू है, ठीक है, बिल्कुल। अगर आपको वैल्यू दी हो तो आप इसके हिसाब से आंसर लगा दें, otherwise only a few centimetre above the ground level इसका आंसर होगा, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया है, If water table is comparatively high the irrigation canal becomes useless due to, यदि जल स्तर तुलनात्मक रूप से ऊंचा है तो सिंचाई नहर बेकार हो जाती है। क्यों? लार्ज अमाउंट ऑफ सीपेज, बिल्कुल अगर जल स्तर आपका इतना ऊंचा है कि वो नहर में ही सीप कर जा रहा है तो वो नहर का कोई मतलब ही नहीं रह गया उस जगह पर। दूसरा, water logging of cultivated area, अब अगर क्षेत्र में ही जललग्नता हो गई, वाटर लेवल इतना ऊंचा है कि क्रॉप्स की जड़ों में हमेशा पानी भरा हुआ है, तो फिर वो वहाँ नहर की ज़रूरत ही क्या रह गई। दूसरा, अनसर्टेन वाटर डिमांड, फिर वही चीज़, अगर आपके क्षेत्र में पानी जललग्नता ज़्यादा है तो पानी की रिक्वायरमेंट ही कभी कम होगी कभी ज़्यादा होगी, तो ऐसे में नहर की ज़रूरत ही ख़त्म हो जाती है, ठीक है। तो और फिर जो आर्टिफिशियल तरीके हैं ज़मीन से पानी निकालने के, लोग उनका भी यूज़ करने लगते हैं। तो इसलिए जो क्वेश्चन नंबर नाइन है उसका सही आंसर है ऑल ऑफ the above, ठीक। अगर आपकी जो अगर आपकी सिंचाई नहर जल स्तर ऊंचा है किसी क्षेत्र में तो वहाँ पर नहर का यूज़ बेकार हो जाता है इन सभी कारणों की वजह से, ठीक। क्वेश्चन नंबर टेन में हमें दिया है the measure to remove water logging of land is, भूमि की जल लग्नता को दूर करने के उपाय हैं। जल लग्नता आप लोग जानते हैं जब वाटर टेबल ज़मीन का काफ़ी ऊपर आ जाता है, ठीक है, उसे जल लग्नता कहते हैं। ऐसे क्षेत्र जिसमें वाटर टेबल काफ़ी ऊपर होता है और जब आप कोई पेड़ पौधा कुछ भी लगाएंगे तो उसकी जड़ें मिट्टी के बजाय सीधा पानी में ही चले जाने लगती हैं, या क्षेत्र में जल लग वाटर लेवल काफ़ी ऊपर आने के कारण उनका ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाता है, तो उसको उस एरिया को जल लग्न कहते हैं। तो ऐसे में to reduce percolation from channels and water courses, नहरों और जलमार्गों के रिसाव को कम करने के लिए, to increase outflow from ground water reservoir, भूजल जलाशय से बहिर्भाव को बढ़ाने के लिए, बोथ ए एंड बी या फिर नन ऑफ the above. देखिए इस क्वेश्चन में समझिए, इसमें क्या किया, जललग्नता को दूर करने के उपाय क्या होते हैं। जललग्नता को दूर करने के सबसे अच्छे उपाय तो ये है कि आप ग्राउंड वाटर को ही निकाल के आगे कहीं जहाँ पे ग्राउंड वाटर लेवल कम है उसको वहाँ से निकालें, कहीं और ट्रांसफर कर दें, ठीक है। पहला ये सबसे बेस्ट तरीका है। उसके बाद to reduce percolation from canal and water courses. अब देखिए, अब आपकी जो नहरें हैं, अगर अनलाइंड कैनाल है, अनलाइंड से मतलब उसके अंदर आपने अस्त-, अस्तरीकरण नहीं किया है, कोई लेयर सीमेंट की नहीं लगाई है, तो क्या होगा, इसमें जो पानी भरा है वो भी तो परकोलेट करेगा ना, रिसेगा धीरे धीरे ज़मीन में, ये भी वाटर लेवल को बढ़ाएगा, ठीक है। तो रिड्यूस परकोलेशन फ्रॉम कैनाल, नहरों और जलमार्गों से रिसाव को कम करने के लिए, बिल्कुल सही बात है। अगर आपको वाटर लॉगिंग कम करनी है तो आपको ये तो करना ही पड़ेगा, रिसाव को कम करना पड़ेगा। दूसरा, outflow from ground water reservoirs. देखिए नहर तो लगातार बहती रहती है, पर आपके क्षेत्र में मान लीजिए कोई बड़ा तालाब है, ठीक है, बहुत बड़ा पानी का कोई रिजर्वायर है, तो ऐसे में अगर उसमें लगातार पानी भरा रहेगा, भरा रहेगा पानी, तो वो पानी धीरे धीरे रिस्क के ज़मीन में ही तो जाएगा अगल बगल में, तो उसका आउटफ्लो बढ़ाएं, मतलब वो पानी वहाँ स्टोर ना हो, जल्दी से जल्दी निकाल के जहाँ उसका यूज़ होना है वो बढ़ता रहे, चलता रहे, तो ये ज़रा आउटफ्लो कम होगा, तो उससे भी उस जगह की जललग्नता थोड़ी कम होगी, ठीक है। तो ये दोनों मेथड्स ही काम आते हैं, बाकी पहला मेथड मैंने आपको बता दिया। तो ऐसे में बोथ ए एंड बी, ठीक है, दोनों इसके सही आंसर हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Type of earth work in estimation of canal, नहर के प्राकलन में मृदा कार्य के प्रकार हैं। देखिए अर्थ वर्क कैलकुलेशन हमें करना पड़ता है, चाहे आप कैनाल बनाएं चाहे आप रोड बनाएं, दोनों ही केस में। तो मृदा खुदाई कार्य में अर्थ वर्क इन कटिंग, बिल्कुल जहां पर आपकी नहर ज़्यादा ऊंचाई पर जा रही है, अब क्योंकि अंडर ग्रेविटी फ्लो करती है नहर, तो उस केस में अगर आप कटिंग नहीं करेंगे, आपकी नहर की हाइट बढ़ जाएगी तो पानी का बहाव ही रुक जाएगा। तो कटिंग में अर्थ वर्क इन फिलिंग, बिल्कुल अगर बहुत गहराई में जा रही है तो आपको पानी मिट्टी भर के उसको फिर से ऊपर उठा के लेवल बराबर करना पड़ेगा, तो लॉन्गिट्यूडनल उसका जो लॉन्गिट्यूडनल लेवल है उसको बराबर करना पड़ेगा लंबाई की अक्ष पे। तो बैंकिंग और फिलिंग में बिल्कुल सही है, बोथ ए एंड बी दोनों सही है, नन ऑफ the is. तो इसमें जो आंसर है वो दोनों सही है, क्योंकि जो अर्थ वर्क होता है कैनाल के लिए या रोड दोनों के लिए, वो कटिंग और फिलिंग दोनों में अर्थ वर्क कैलकुलेट किया जाता है, ठीक है। वो डिपेंड करता है आपका क्षेत्र किस तरीके का है उस पर। अगला क्वेश्चन हमें दिया है, प्राकलन में मृदा खुदाई के लिए क्रमशः ढुलाई व उठान के लिए 30 मीटर और 1.5 मीटर हैं। In excavation, in estimation for excavation of earthwork lead and lift are taken respectively. देखिए लीड एंड लिफ्ट में पहले ही बता चुका हूँ। लीड एंड लिफ्ट क्या होता है, जो एक मजदूरी होती है किसी मजदूर की, वो इंक्लूडेड होती है लीड एंड लिफ्ट में, ठीक है। मतलब अगर आप फॉर एग्जांपल उसको एक दिन का पाँच सौ रुपये दे रहे हैं तो उस पाँच सौ रुपये में कितनी दूरी तक, अगर कहीं से मिट्टी खोदी, फॉर एग्जांपल कटिंग का काम है, मिट्टी खोदी आपने और खोद के आपको उस जगह से हटानी है अब, क्योंकि तभी तो आगे काम शुरू होगा, तो कितने दूरी तक वो ले जाके फेंकेगा जिसको कि आपको अलग से पैसा ना देना पड़े, और कितनी गहराई से उठाएगा कि आपको उसका अलग से पैसा ना देना पड़े। तो ये जो वैल्यू है ना, इन दो वैल्यूज़ के लिए जो मानक है वो है तीस मीटर और डेढ़ मीटर, ठीक है। मतलब जो आपका लीड है वो 30 मीटर दूर, जिस पॉइंट से आप शुरू कर रहे हैं उस पॉइंट से 30 मीटर की दूरी तक अगर वो फेंक रहा है उस रेडियस में, तो उसको अलग से कोई पैसा नहीं दिया जाता। और अगर डेढ़ मीटर नीचे से ऊपर खोद के ला रहा है मिट्टी, तो उसका भी कोई अलग से पैसा नहीं दिया जाता, ठीक है। तो इसे कहते हैं लीड एंड लिफ्ट। मैंने वैसे पिछले वीडियोस में बताया है, जिन लोगों ने नहीं देखा वो उसको देख सकते हैं जाके एस्टिमेशन के वीडियोस। और एक चीज़ बता दूँ, कुछ लोग ड्राइंग के वीडियोस के लिए पूछ रहे हैं। देखिए स्टूडेंट, ड्राइंग की मैं शायद मैं ही हूँ जिसने फाइनल ईयर की ड्राइंग भी आपको कॉलम, मैंने आपको कॉलम बेसिस और उसके बाद कॉलम बीम कनेक्शन तक मैंने बनाई थी, ठीक है, आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो उसके बाद क्योंकि एम सी क्यूज़ आ गए तो थ्योरी ड्राइंग का जो प्रैक्टिकल ड्राइंग है उसका कोई मतलब नहीं रह गया, तो थ्योरी ड्राइंग पे हम लोग शिफ्ट हो गए, यहाँ तक कि उसके एम सी क्यूज़ कराने लगे। तो जिन लोगों को Fink roof truss, column base और कॉलम बीम कनेक्शन इसके बारे में जानकारी लेनी हो, आप हमारे चैनल पे थर्ड ईयर के सेक्शन में जाके ड्राइंग का वो खोल सकते हैं, प्रैक्टिकल ड्राइंग। तो उसमें आपको प्रॉपर ड्राइंग बना के ही मैंने दिखाई है, जिन लोगों को डिटेल में पढ़ना हो वो उसको देख सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं question number thirteen. Question number thirteen में दिया, भारतीय मानक संस्थान के अनुसार मृदा कार्य के लिए लंबाई, चौड़ाई, गहराई या ऊंचाई के लिए विमाओं की परिशुद्धता ली जाती है। According to B I S Bureau of Indian Standard, accuracy of dimension, length, breadth, depth या हाइट is taken. देखिए भारतीय मानक संस्थान ने ये बताया कि आप जब कोई खुदाई का एक्सकेवेशन का काम करें तो जो आपने जो लंबाई मापी है, जितना तक आपको खोदना है, उसके अलावा कितना तक घट या बढ़ जाने पर आप उसको परमिसिबल मान लेते हैं कि ठीक है चलिए इतना तक तो काम चलता है, ठीक। तो वो जो वैल्यू उन्होंने बताई है वो बताइए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन मीटर, ठीक है। मतलब लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई तीनों में से कुछ भी हो, ठीक है, उसमें इतना तक अगर आप प्लस या माइनस में चल रहे हैं तो वो ठीक है, वो परमिसिबल है, ठीक। तो इसको सेंटीमीटर में चेंज कर लीजिए, एक सेंटीमीटर के आसपास आएगा, तो टोटल लेंथ में लगभग एक सेंटीमीटर की आपकी जो घटना या बढ़ना है वो परमिसिबल होता है एक्यूरेसी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, वह क्षेत्र जहाँ सामग्री साधारणतया मृदा, बालू या ग्रेवल या को अन्य किसी स्थान पर प्रयोग करने के लिए खोदा गया कहलाता है। The area where material generally soil, sand और gravel has been dug for use at another location is called. अब क्या होता है, जब हम कहीं फिलिंग कर रहे होते हैं तो फिलिंग की ज़रूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि आपका जो लेवल है, चाहे वो रोड हो या कैनाल हो, वो नीचे चला जाता है आपके जो लेवल आप अब तक लेके आ रहे हैं उससे, तो आपको मिट्टी भर के फिर से ऊपर उठाना पड़ेगा। तो वो फिलिंग के लिए हमें अलग से मिट्टी चाहिए होती है। अब कहाँ से खोदें? तो मिट्टी जहाँ से खोदते हैं उसको कहते हैं खतान या बोरोपिट, ठीक। वो बोरोपिट जो आपका साइट होती है उससे लगभग पाँच मीटर उसके एंड से दूर होता है और वहाँ से हम मिट्टी खोद के इधर ला के डाल लेते हैं। भवन स्वामी को या भू स्वामी को उसका पैसा हम दे देते हैं जहाँ से हम बोरोपिट खोदते हैं, खतान बनाते हैं, ठीक है। खतान उसको कहते हैं खतान। डेडमैन दूसरी चीज़ होती है, डेडमैन उस खतान के अंदर कटा हुआ एक हिस्सा होता है जो कि उसमें कितनी मिट्टी कटी है उसकी हाइट से उसका वॉल्यूम निकालने के काम आता है। जब कोई एस्टिमेशन करना होता है तो पहले हम वो डेडमैन उस पर छोड़ देते हैं, मतलब पूरी मिट्टी नहीं कि पूरा खोद के निकाल लिया, वो थोड़ा हिस्सा उसका नेचुरल हाइट जो होती है उतना छोड़ देते हैं खतान डेडमैन। तो वो डेडमैन क्या करता है, बाद में वो एक सिम्बॉलिक ये दिखाता है कि यहाँ से इतनी मिट्टी इस हाइट तक खोदी गई है, ठीक है। तो वो एक बाद में जब हम उसका इंस्पेक्शन करते हैं तो उसके काम आता है डेडमैन। और ट्रेंच और खाई से यहाँ कोई मतलब नहीं है, तो आपको जिससे खोदते हैं उसको हम कहते हैं खतान या बोरोपिट। अगला क्वेश्चन, एक मिनट, अगला क्वेश्चन हमें दिया है। हम्म। अगले क्वेश्चन में खतान की अधिकतम गहराई तथा दो खतानों के बीच क्षैतिज दूरी होती है। The maximum depth of borrow pit and horizontal distance between two borrow pit. तो जो बोरोपिट होता है उसका वैसे तो जो डेप्थ परमिसिबल है वो 30 सेंटीमीटर तक ही है, पर इसकी दो कंडीशन है। एक होता है आपका प्रोजेक्ट स्मॉल प्रोजेक्ट है या बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है। अगर लार्ज प्रोजेक्ट है तो इसको हम 30 से 60 सेंटीमीटर तक भी गहराई हम मान लेते हैं, ठीक। मतलब एक खदान पिट से हम 60 सेंटीमीटर गहरा भी गड्ढा खोद के उससे मिट्टी निकाल सकते हैं, ठीक। तो इसका सही आंसर होगा 30 से 60 सेंटीमीटर। और जो ये दूरी है 5 सेंटीमीटर दूरी जो है वो एक खदान से दूसरे खदान और जो आपकी साइट है उस साइट के एंड से एक खदान तक की दूरी वो है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि अगर आपका कोई लार्ज प्रोजेक्ट है तो ये पाँच मीटर को आप दस मीटर भी पढ़ोगे, ठीक। तो वो डिपेंड करता है प्रोजेक्ट का साइज़ क्या है। वैसे इसकी सही वैल्यू है तीस से साठ सेंटीमीटर और पाँच मीटर। अगला क्वेश्चन, नहरों में कार्य के में प्रयुक्त परिच्छेद के प्रकार हैं। Types of section used in road work. मैंने पहले बताया था अनुप्रस्थ अनुदैर्ध्य दोनों ही यूज़ होते हैं रोड में भी और कैनाल में भी, क्योंकि एक आपका लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन होता है जिस लेंथ पे एक्सेस उसकी चलती है लंबाई वाली, और दूसरा क्रॉस सेक्शन होता है। क्रॉस सेक्शन पे आप ये देखते हो कि कितना थिकनेस है, नहर होगी तो कितनी हाइट है या उसका डेप्थ लेवल क्या है, और अगर रोड होगी तो रोड में जो आप मटीरियल यूज़ कर रहे हो उसकी कितनी थिकनेस पड़नी है, ठीक है। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों ए एंड बी। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन।
ईंट चिनाई में राजमिस्त्री की कार्य क्षमता 30 मीटर की ऊंचाई तक प्रतिदिन। The efficiency of mason in brick masonry up to height of 30 metre per day. देखिए, एक मेसन जब काम करता है तो एक एवरेज हम मान लेते हैं कि सब एक बराबर नहीं काम करते, कुछ तेज भी करते हैं, कुछ धीरे भी करते हैं। तो एक एवरेज हम मानते हैं कि प्रतिदिन अगर 30 मीटर की ऊंची दीवार बनानी हो तो एक मिस्त्री द्वारा, राजमिस्त्री द्वारा, हेड मेसन द्वारा अधिकतम कितनी ईंटों की चिनाई की जा सकती है, तो उसकी वैल्यू हमें गिवन है 600 ईंट प्रतिदिन। ठीक, तो इसकी वैल्यू को ऐसे ही याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन, 12 मीटर मोटा प्लास्टर, 12 मिलीमीटर मोटा प्लास्टर कार्य सीमेंट या चूना मसाला के साथ प्रतिदिन प्रतिदिन प्रति राजमिस्त्री 12 M M thick plaster work in cement और lime concrete per day per head per mason. ठीक है, तो एक दिन में एक हेड मेसन द्वारा 12 मिलीमीटर मोटा प्लास्टर, चाहे वो चूना का हो चाहे सीमेंट का हो, ठीक है, उसकी अधिकतम कितनी, कितनी वॉल्यूम वो प्लास्टर कर सकता है। ठीक है, एक वॉल पे अगर प्लास्टर करने को दे दिया जाए तो वो अधिकतम कितना प्लास्टर कर सकता है एक दिन में, तो इसकी जो मानक वैल्यू है वो है एक क्यूबिक मीटर। ठीक है, वन क्यूबिक मीटर प्लास्टर एक दिन, एक राजमिस्त्री द्वारा एक दिन में बारह मीटर, बारह मिलीमीटर मोटा अगर हो तो वो एक क्यूबिक मीटर प्लास्टर एक दिन में करेगा। ठीक, ये सब हमें एस्टिमेशन में ज़रूरत पड़ती है इन वैल्यूज़ की, तो इसके हिसाब से हम एस्टिमेट करते हैं कि टोटल कितने दिन में वो काम खत्म होगा। चलिए स्टूडेंट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 में हमें दिया है ओरिएंटेशन ऑफ बिल्डिंग मीन्स, भवन का दिक विन्यास का अर्थ है। देखिए भवन का दिक विन्यास क्या होता है या ओरिएंटेशन क्या होता है, जब हम किसी बिल्डिंग की, किसी रेजिडेंशियल बिल्डिंग की प्लानिंग करते हैं तो हम इस तरीके से उसको डिज़ाइन करते हैं कि जो उसका ओरिजिन है वो इस तरीके से रहे कि उसमें साल के बारहों महीने अधिकतम हवा, नेचुरल हवा और अधिकतम रोशनी मिले। ठीक, आप भी देखते होंगे जिन घरों में नेचुरल लाइट या फिर नेचुरल सोर्सेज ऑफ एयर मिलते हैं वहाँ एक, एक अलग सी पॉजिटिव एनर्जी रहती है, वहाँ रहने का मन करता है। और जहाँ पर नेचुरल चीज़ नहीं होती, आर्टिफिशियल लाइट में अगर चौबीसों घंटे रहना है तो वो धीरे धीरे एक नेगेटिव एनर्जी फ्लो करती है, वहाँ एनर्जी थोड़ी सी लो हो जाती है। तो हमारा कोशिश ये रहती है कि हम नेचुरल चीज़ों का ज़्यादा उपयोग करें और इससे इकोनॉमिकल भी हो जाता है अगर, क्योंकि आपके बिजली के खर्चे बचते हैं अगर आप नेचुरल सोर्सेज पर ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। अब दिग्विन्यास का क्या मतलब है कि भवन को वास्तुशास्त्र के अनुसार बनाना नहीं, भवन में प्रकृति के अधिकतम लाभ लेने के लिए to take maximum advantage of nature in building, भवन की मजबूती के लिए उपरोक्त सभी। तो जो पहला और तीसरा है वास्तुशास्त्र से इसका कोई मतलब नहीं होता दिग्विन्यास का। दिग्विन्यास के हिसाब से वास्तुशास्त्र कभी फिट हो ही नहीं सकता, वो हमेशा अलग ही चलता है उससे, तो ये गलत है। तीसरा वाला मजबूती से कोई मतलब नहीं, उपरोक्त सभी। इसका सही आंसर है भवन में प्रकृति के अधिकतम लाभ लेने के लिए। ठीक है, आप सर्दियों में देखते होंगे दिन छोटे होते हैं, हमारे यहाँ नॉर्दर्न इंडिया में दिन छोटे होते हैं सर्दियों में, गर्मियों में दिन बड़े होते हैं। तो आप चाहते हैं सर्दियों में ज़्यादा से ज़्यादा समय आपके घर के अंदर धूप रहे और गर्मियों में कम से कम समय घर में धूप रहे। तो इन सब चीज़ों का ओरिएंटेशन से ही मतलब होता है। आप ओरिएंटेशन ऐसे सेट किया जाता है कि भवन में अधिक से अधिक रोशनी आए और अधिक से अधिक हवा आए नेचुरल सोर्सेज से। ठीक है, अगला, व्यावसायिक भवनों में नगर पालिका कर लिया जाता है। Value of municipal taxes are taken for commercial building. तो अगर कोई कमर्शियल बिल्डिंग है तो उसका म्यूनिसिपल टैक्स कितना परसेंट देना पड़ता है उसकी टोटल आय का, ठीक है, जो भी उससे आप अर्न करते हैं उस बिल्डिंग से, तो उसका जो टोटल टैक्स होता है वो होता है शुद्ध आय का 10 से 25 परसेंट, ठीक है। तो 10 परसेंट से 25 परसेंट आपको टोटल पे करना पड़ता है भवन का जो भी कॉस्ट होती है उससे, नहीं सॉरी कॉस्ट नहीं, जितना उसकी अर्निंग होती है उससे, ठीक है। तो 10 से 25 परसेंट आपको टोटल कॉस्ट का पे करना पड़ता है, ठीक। तो आज के क्वेश्चंस पूरे होते हैं। I think आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, और अगर मेहनत अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। इसके अलावा हम रेगुलर वीडियोस लाने की कोशिश पूरी करते हैं। देखिए दिक्कत ये हो जाती है कि आपका कंटेंट बहुत लिमिटेड है, हम किसी हायर लेवल की बुक से कंटेंट नहीं ला सकते। कंटेंट तो बहुत है पर आप सब कुछ डाल देंगे तो आपके सिलेबस से बाहर है, बाद में आप लोगों को ही नुकसान होगा, तो हम बिल्कुल ऐसा काम कभी नहीं करेंगे। तो थोड़ा सा आपके हिसाब से डाटा एडजस्ट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, फिर भी हम अपनी पूरी इफिशियंसी से काम कर रहे हैं। सो सपोर्ट करें और देखते रहें वीडियोज़। इसके अलावा स्टील स्ट्रक्चर ड्राइंग का थ्योरी सचिन सर करा चुके हैं, स्टील स्ट्रक्चर एमसीक्यूज़ मैंने करा दिए हैं, कंप्रेशन मेंबर तक एक स्टील बीम और बचा है मैं उसको डाल दूंगा, बाकी ट्रस और कॉलम बेसेस ये मैं ड्राइंग में ऑलरेडी करा चुका हूँ। तो आप ड्राइंग के जो प्रॉपर ड्राइंग है जिसमें मैंने ड्राइंग बना के दिखाई है, आप वो वीडियोज़ देख सकते हैं। इसके अलावा ड्राइंग के एमसीक्यूज़ देख सकते हैं। आज शाम तक या कल सुबह तक मैं ड्राइंग के वन लाइनर भी डाल दूंगा, तो आप वो भी देख सकते हैं। इसके अलावा एस्टिमेशन कॉस्टिंग का छठा लेक्चर आज पूरा हो गया, सी एम ए ई डी का भी मैं चैप्टर नंबर इलेवन या ट्वेल्व तक मैं करा चुका हूँ, तो आप उन सबको देख के लाभ ले सकते हैं। आगे हम जल्दी से जल्दी पूरा करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। Thank you.